अगर आपके घर में 1 कप दूध है तो चटपट में आप इस मज़ेदार से डेजर्ट को बना सकते हैं और टेस्ट ऐसा है कि आप खाते ही रह जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, I hope आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं शेयर करूंगी 1 कप दूध के साथ एकदम मज़ेदार और बहुत ही टेस्टफुल सा डेजर्ट की रेसिपी, जिसे आप बहुत ही कम बजट के साथ बना सकते हैं। तो चलिए आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए। लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी मज़ेदार रेसिपी का नोटिफिकेशन आप भी पा सकें। शेयर एंड थम्स अप दीजिए। तो इस मज़ेदार से डेजर्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में शामिल करेंगे 1 कप पानी और इसमें ऐड करेंगे हाफ कप शुगर। तो अब शुगर ऐड करने के बाद हम कुछ इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और शुगर को हम पानी में अच्छे से डिज़ोल्व करेंगे। हल्की फ्लेम पर करेंगे ताकि फिर शुगर जले नहीं। तो यहाँ पर हमारी शुगर जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से पानी में डिज़ोल्व हो चुकी है। हाफ टी स्पून इसमें शामिल करेंगे फूड कलर और उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये हमारी चाशनी बनकर तैयार है। फ्लेम को ऑफ करते हैं, इसे साइड पे करेंगे। इस तरफ हम एक बर्तन में शामिल करेंगे 3 से 4 चम्मच पानी के और इसमें शामिल करेंगे 1 कप दूध जो कि फुल फैट क्रीम वाला है। और दूध जो है यहाँ पर हमने फ्रेश लिया है, अगर आप चाहें तो डब्बे का दूध भी ले सकते हैं। फ्लेम को ऑन करेंगे और अब हम दूध में बॉयल आने देंगे बहुत ही अच्छी तरह से। इस तरफ हमने हाफ कप दूध बचा लिया था, इसमें ऐड करेंगे जी हम 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर मीन्स के कॉर्न स्टार। ये यहाँ पर जो मैंने चम्मच ली है ये नॉर्मल चावल खाने वाली है। अब बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, कोई भी गुठली व लम्स नहीं रहना चाहिए। आपने बहुत ही अच्छी तरह से जो है वो इसे मिक्स करना है। तो यहाँ पर ये मिक्स हो चुका है। चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ। और इस तरफ माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी तरह से दूध में बॉयल भी आ चुका है। तो बस इस स्टेज पर हम एक दफ़ा से मिक्स करेंगे और इसमें अब ऐड करेंगे जी हम दूध का बनाया हुआ बैटर और साथ साथ चम्मच चलाते हुए मिक्स करेंगे ताकि कोई भी गुठलियाँ और लम्स वगैरह ना बने। इस तरह से थोड़ा थोड़ा बैटर ऐड करते जाएंगे और साथ साथ मिक्स करते जाएंगे। तो सारा ही कॉर्नफ्लोर वाला मिक्सचर हमने ऐड कर दिया है। अब 1 मिनट तक हम इसे लगातार मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पर लगभग इसे पकाते हुए 1 मिनट हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे 3 से 4 टेबल स्पून कंडेंस मिल्क। यहाँ पर मेरे पास ये अवेलेबल है तो मैं ऐड कर रही हूँ, अगर आपके पास नहीं तो आप शुगर भी ऐड कर सकते हैं। तो इसे ऐड करने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इस स्टेज पर ऐड करेंगे 1 टीस्पून वनीला एसेंस मज़ेदार फ्लेवर के लिए। और अब दोबारा से मिक्स कर लेंगे बहुत ही अच्छी तरह से। फ्लेम को ऑफ करके इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर माशाल्लाह से हमारा डेजर्ट का बैटर बहुत ही अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। तो एक दफ़ा से हम बहुत ही अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। माशाल्लाह से देखा आपने कितना आसान तरीके से हमने इस डेजर्ट को बना रहे हैं। इसके साथ हमने क्रीम ले ली है जो कि हमारे पास और पर्स की है और इसे ऐड करेंगे 3 से 4 टेबल स्पून। अगर आपके पास नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं या फिर आप जो दूध के ऊपर मलाई बनती है ना वो भी ऐड कर सकते हैं।
तो अब जो है वो हम हैंड बीटर की मदद से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास नहीं तो आप चम्मच की मदद से भी अच्छी तरह से मिक्स कर सकते हैं। तो ये आपने बहुत ही अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है जब तक कि ये एक तरह से सॉफ्ट और स्मूथली सा नहीं हो जाता। तो माशाल्लाह से एकदम सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी सा ये हमारा डेजर्ट का बैटर हो चुका है तैयार। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये हमने ले ली हैं चार पीसेस रस के और ज़रूरत पड़ी तो दो और भी ले लेंगे। तो ये हमने ले ली है जी डेजर्ट के लिए सर्विंग ट्रेस। इसमें हम सेट करने के लिए डेजर्ट को रखेंगे। तो सबसे पहले हम इस तरह से दो पीसेस रखेंगे जी पापों के, यानी कि रस। और अब इसके ऊपर ऐड करेंगे शुगर की बनाई हुई चाशनी। इस तरह से बहुत ही अच्छी तरह से ऐड करेंगे ताकि जो रस हैं ये बहुत अच्छे से जूसी से हो जाएं। अब इसके ऊपर ऐड करेंगे जी डेजर्ट का मज़ेदार सा बैटर, यानी कि कस्टर्ड। और इसकी एक अच्छी सी लेयर लगाने के बाद दोबारा से ऊपर रख देंगे जी हम पापे और इसके साथ जो है वो चाशनी के साथ आपने अच्छे से डिप ज़रूर कर लेने हैं। तो पापे सेट करने के बाद इसके ऊपर से हम दोबारा से ऐड करेंगे कस्टर्ड और इसे भी हम बहुत ही अच्छी तरह से सेट कर लेंगे एक लेयर की तरह। और अब इसके ऊपर जो है वो हम ऐड करेंगे चॉकलेट सिरप। ये हमारे पास अवेलेबल था, अगर आपके पास नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं और ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं, जो चीज़ आपको अच्छी लगती हो। यहाँ पर टू पेज की मदद से हमने थोड़ी सी इसके ऊपर डिज़ाइन बना लिए और डिज़ाइन हमें कुछ इतना अच्छे से नहीं आता था, बस हमने ऊपर लाइनें लगाई तो एक ज़बरदस्त सा डिज़ाइन बन गया। तो यहाँ पर ये इसे हम रख देंगे एक घंटे तक। तो माशाल्लाह से एक घंटा हो चुका है और हमारा डेजर्ट बहुत अच्छे से सेट आउट हो चुका है। तो अब फाइनली इसे हम सर्व करेंगे प्लेट में। माशाल्लाह से बहुत मज़ेदार बनता है और एकदम टेस्टी सा। आप इंशाल्लाह से ट्राई करेंगे, आपको रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसमें जो हमने पापे ऐड किए हैं ना, वो एकदम मज़ेदार और बहुत ही जूसी से बनते हैं और पता ही नहीं चलेगा कि आपने इस डेजर्ट को किस तरह से तैयार किया है। बहुत ही डिफरेंट और मज़ेदार टेस्ट के साथ बनकर तैयार होता है। रेसिपी मेरी इस स्टेज पर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरह से टेस्टी, मज़ेदार और न्यू recipes आपके साथ भी शेयर होती रहें। माशाल्लाह से एकदम मज़ेदार और बहुत ही टेस्टफुल सा ये हमारा डेजर्ट बनकर तैयार हुआ है और माशाल्लाह से इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत ही चटपट में मज़ेदार टेस्ट के साथ बनेगा। आपके घर में दावत है तो आप इस मज़ेदार से मीठे को बना सकते हैं। गारंटी है जो भी इस मज़ेदार से डेजर्ट को खाएगा ना, तारीफ़ करते बगैर नहीं जाएगा। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह से रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से एक मज़ेदार और न्यू रेसिपी के साथ में मिलेंगे। अपना और अपने प्यारों का रखें बहुत ज़्यादा ख्याल। Thanks for watching for my video. अल्लाह हाफिज़।